उना के आईटी आई परिसर में चल रहा विद्यार्थियों और साबाजिक संस्थाओं का धर्ना प्रदेशन आच माच में दिन में प्रवेश कर गया है प्रदेशन कारियों ने अलान किया है कि कल 22 नवंबर तक अगर सरकार ने उनकी आई टी आई के तीन ट्रेड को गगरेट शिफ्ट करने की मांग को नहीं माना और इस फैसले को वापस नहीं लिया तो 23 नवंबर को चक्का जाम कर दिया जाएगा प्रदेश की अगवाई कर रहे अमित वालमिकी ने बताया कि बीच सत्र शिक्षन संस्थान के तीन ट्रेडों को जला मुख्याले से दूर शिफ्ट करना चात्रों के साथ अन्याय है उन्होंने कहा कि विद्यार्थी पांच दिन से अपनी मागों को लेकर विरूद जता रही हैं लेकिन सरकार की तरफ से अब तक किसी भी तरह का सकारात्मक सहयोग उन्हें नहीं मिला है तो डिप्टी सीम के घर पर इनकी बात हुई थी तो डिप्टी सीम ने इदर अब ध्याय को रिजाई अद्दे को फोन बारा था कि आई टी का क्या चल रहा है तुर ने बताया था हमारे नंबर भी लिए गे ते होरोन ने बताया था कि आई टी यहीं पर रहनी चाहिए वहाई आई टी आई चाहतरों का कहना है कि वो दूर दराज के ख्षेतनों से आकर शिक्षा ग्रहन कर रही हैं ऐसे में बीच सत्र में उनके इस सपर को दोगुना करके वे भाग द्वारा उनकी समस्याओं को बढ़ाया जा रहा है सरकार की तरफ से कोई आक्षिन नी लिया जा रहा है और सरकार हमारे बात में सुन रही है अगर सरकार हमारे बात में सुनती तो हम तेस तारीक को बड़े लेवल पर रोड मा रोड सो करेंगे जिसके जिम्मेबारी सरकार की रहेगे वर्शाशन की रहेगी हमारे यहां से ती भी इस्ते खराब हो रहा है जिस आने वाले वाक के लिए हमें बड़े दिख्कतों भी बच्चों कि दिए हमें जहां पर पांच बाद दिन हुआ है धरने में बैठी हुए और सरकार की तरह से हमें कोई भी रिस्पोंस नहीं आया है और अगर सरकार हमारे वांगों को पूरी करती तो तेस सारी को हम बड़े बड़े लायर पाद धरना देंगे